Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं आलू गोभी ग्रेवी वाली। जी हाँ, बहुत टेस्टी बनती है जिस तरह से आज मैंने बनाई है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। चलिए फिर देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसे किस तरह से बनाएंगे। तो मैंने एक बोल ले लिया है। अब डालते हैं इसमें कुछ मसाले, जिसमें मैंने लिया है हल्दी पाउडर यानी कि टर्मरिक पाउडर आधा चम्मच, आधा चम्मच ही लाल मिर्च यानी रेड चिली पाउडर, एक चम्मच लिया है धनिया पाउडर यानी कि कोरिएंडर पाउडर, और आधा चम्मच लिया मैंने जीरा पाउडर यानी कि क्यूमिन पाउडर। तो इन सभी मसालों को करते हैं अच्छी तरह से मिक्स। तो बहुत इजी हो जाता है हमें सब्जियों में मसाले ऐड करना। तो अब डालते हैं इसमें पानी और बना लेते हैं इसकी बढ़िया सी पेस्ट, ताकि हमारे मसाले अच्छी तरह से फूल कर तैयार हो जाएं। और बहुत ही बढ़िया फ्लेवर भी आता है फ्रेंड्स, अगर इस तरह से हम मसाले सब्जी में ऐड करते हैं ना, तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारी सब्जी बनकर तैयार होती है और मसाले भी नहीं जलते। तो पेस्ट हो गया है तैयार। तो फ्लेम ऑन करके रख दी मैंने कढ़ाई और डाल दिया एक चम्मच ऑयल। अब हम करने वाले हैं गोभी को फ्राई। तो हाँ जी, गोभी मैंने अच्छी तरह से पहले से ही धो कर कट करके रख ली थी। तो एक बड़ा फूल मैंने गोभी का लिया था, जिसके छोटे-छोटे फूल मैंने कट कर लिए हैं। तो फ्रेंड्स, अब इन गोभी को हमें अच्छी तरह से फ्राई करना है, कम से कम दो से तीन मिनट। तो फ्लेम मैंने लो टू मीडियम कर दी है इसकी, और लो टू मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए इसे कम से कम दो से तीन मिनट अच्छी तरह से फ्राई करेंगे, जब तक इसके ऊपर बढ़िया सा कलर नहीं आ जाता और थोड़ी सी हमारी गोभी पक नहीं जाती। तो थोड़ी थोड़ी करके हम इन सब्जियों को पहले पकाएंगे। तो वेट करते हैं इसे, इसके पकने की। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है ना, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो देखिए, गोभी का कलर हो गया चेंज, यानी दो तीन मिनट हो गए हैं। निकाल लेते हैं इसे अलग से प्लेट के ऊपर। और हाँ, बेल का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो अब बारी आती है आलूओं को फ्राई करने की। तो एक चम्मच मैंने ऑयल और डाल दिया है। अब ये कच्चे आलू हैं, इन्हें भी हम दो से तीन मिनट इसी तरह से फ्राई करेंगे चलाते हुए, जब तक इनके ऊपर भी अच्छा सा कलर नहीं आ जाता और थोड़े से ये पक नहीं जाते। तो दोनों चीज़ों को हमें दो दो तीन तीन मिनट अलग-अलग फ्राई करनी है। अगर हमें सब्जी बढ़िया खानी है तो मेहनत तो करनी ही पड़ेगी ना। तो ये देखिए, आलू हमारे हल्के हल्के कलर इसका चेंज हो गया। अब डालते हैं गोभियों, गोभी को दोबारा इसी में। तो हम दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से एक बार फिर मिक्स कर देंगे। लीजिए, अब बारी आती है कुछ मसाले इसमें ऐड करने की। तो जिसमें मैं ले रही हूँ वन फोर्थ टी स्पून नमक, क्योंकि हमें थोड़ी सी सब्जी को और पकाना है, तो नमक डालने से जल्दी कुक होगी। और थोड़ा सा मैंने डाल दिया इसके ऊपर हल्दी पाउडर। अब दोनों चीज़ों को करते हैं अच्छी तरह से मिक्स।
और फ्रेंड्स, अब इसकी फ्लेम कर देंगे गैस की बिल्कुल लो। लो फ्लेम पर हमें इसे कवर करके कम से कम चार मिनट पकाना है। थोड़ी सी हमें सब्ज़ी और पकानी है ताकि हमें आगे और इजी हो जाए। तो मिक्स कर देते हैं पहले अच्छी तरह से। तो लीजिए, सब्ज़ी हो गई अच्छी तरह से मिक्स। तो फ्लेम मैंने लो कर दिया और कवर कर देते हैं इसे और वेट करते हैं चार मिनट का। तो चार मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स। तो अब इन्हें हम निकाल लेते हैं अलग प्लेट के ऊपर और इसके ऊपर रखेंगे कुकर। तो ये देखिए आलू भी थोड़े से पक गए हैं ना, बस इसी तरह से हमें चाहिए। तो कुकर मैंने रख दिया है गैस के ऊपर, दो तीन चम्मच मैंने बड़े ऑयल के डाल दिए हैं इसमें। और अब डालते हैं इसमें कुछ खड़े मसाले, जिसमें मैंने लिया है जीरा चार पाँच दाने काली मिर्च के, दो लौंग, एक छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का और छोटा सा टुकड़ा ही मैंने लिया जवित्री का। और दो चुटकी मैंने डाल दी इसमें हींग। साथ में ही डाल देते हैं कटा हुआ प्याज। तो तीन मीडियम साइज़ के प्याज है जिसे मैंने चॉपर में चॉप कर लिया है। और अब इन्हें हमें अच्छी तरह से भुनना है जब तक इसके ऊपर गोल्डन कलर ना आ जाए ना प्याज का और कच्चा फ्लेवर बिल्कुल ख़त्म हो जाए, तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। तो देखिए कलर आ गया ना इसके ऊपर, बढ़िया सा। तो अब डालते हैं हम इसमें जिंजर गार्लिक और ग्रीन चिली का पेस्ट जिसे मैंने क्रश किया है। तो एक बड़ा चम्मच के करीब इसमें ऐड कर दीजिएगा। ये लीजिए, डाल दिया मैंने। और अब इसे करते हैं अच्छी तरह से मिक्स और इसे भी भून लेंगे जब तक इसका कच्चा फ्लेवर भी बिल्कुल ख़त्म ना हो जाए जिंजर गार्लिक का, यानी कि लहसुन अदरक का। चलाते हुए भून लीजिए इसे। तो अब डालती हूँ मैं इसमें वन फोर टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर और वन फोर टीस्पून ही हल्दी पाउडर, क्योंकि ऑयल में जब हम इन दोनों चीज़ों को ऐड करते हैं ना तो कलर बहुत बढ़िया आता है फ्रेंड्स। एक बार इस तरह से ट्राई ज़रूर कीजिए। थोड़ा सा भून लेते हैं। तो लीजिए मसाला हमारा अच्छी तरह से भून चुका है। अब डालते हैं इसमें ग्रेट किए हुए टमाटर। तो दो टमाटर थे बड़े साइज़ के, जिसे मैंने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। मिक्स करते हैं इसे अच्छी तरह से इसमें। ये लीजिए मिक्स हो गया ना। तो अब हम डालेंगे इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, क्योंकि टमाटर चले गए हैं इसमें। तो नमक डालेंगे तो हमारा मसाला बहुत जल्दी से पकेगा। तो मिक्स करेंगे एक बार फिर इसे अच्छी तरह से नमक को। तो फ्रेंड्स अब बारी आती है हमारे मसालों का जो हमने पेस्ट बनाकर रखा था ना उनकी। तो डाल देते हैं इसमें हम ये पेस्ट भी, ये देखिए। और देखिए कितना आसान हो गया ना मसाले इसमें ऐड करना, और ये जलेंगे भी बिल्कुल नहीं क्योंकि हमने पानी से इसका पेस्ट बनाया है ना, नहीं तो एकदम से मसाले जल जाते हैं तो फ्लेवर बहुत ही अलग हो जाता है उसका।
तो लीजिए, अब इसको हमें भुनना है, लेकिन उससे पहले मैं एक स्पेशल इसमें चीज़ और ऐड करना चाहती हूँ जिससे हमारी ग्रेवी बहुत बढ़िया बनेगी। तो वो है एक चम्मच के करीब बेसन। जी हाँ, बेसन इसमें ज़रूर ऐड कीजिएगा और ये कच्चा बेसन है। अब जैसे जैसे हमारा टमाटर का मसाला भुनेगा ना, वैसे वैसे ये बेसन भी भुन जाएगा। तो कम से कम पाँच से छः मिनट फ्लेम लो कर दीजिएगा और ऊपर से कर दीजिए कुकर को कवर और इसे आराम से पकने दीजिए जब तक ऑयल ना सेपरेट हो जाए। बीच बीच में चलाएंगे भी। तो ये देखिए ऑयल हो गया सेपरेट। मसाला हमारा बहुत अच्छी तरह से भुन चुका है और खुशबू भी बहुत ज़बरदस्त आ रही है फ्रेंड्स। तो आप देख ही रहे हैं ना, मसाला इतना ज़बरदस्त बना है, देख ही रहे हैं तो हमारी सब्जी कैसी बनेगी। तो अब बारी आती है हमारे फ्राई किए हुए आलू और गोभी को ऐड करने की। तो अब मिक्स करते हैं इस मसाले में दोनों चीज़ों को। फ्रेंड्स, अगर इस तरह से आप सब्जी एक बार बनाकर खा लेंगे ना, मुझे लगता है बार बार इसी तरह से बनाकर खाएंगे, ये तो पक्का है। तो इसे एक मिनट हम हाई फ्लेम पर अच्छी तरह से इन सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे ताकि सभी चीज़ें हमारे गोभी और आलू में चली जाएं बस, ठीक है ना। तो अब बात हम क्या करेंगे, इसकी बनाएंगे ग्रेवी। तो ग्रेवी बनाने के लिए जितना आपको इसकी ग्रेवी बनानी है उसी के अकॉर्डिंग पानी डालना है। तो मैं इसमें पानी डालने वाली हूँ कम से कम डेढ़ गिलास, तो डाल देते हैं। तो मिक्स करेंगे इसे एक बार अच्छी तरह से। तो एक गिलास तो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। तो अभी मुझे पानी थोड़ा सा कम लग रहा है, तो डालते हैं थोड़ा सा पानी और। ये लीजिए, तो डेढ़ गिलास पानी मैंने इसमें डाल दिया है। तो अब मैं डालूंगी इसके ऊपर गरम मसाला और कर देंगे एक बार अच्छी तरह से मिक्स। तो फ्रेंड्स, हाई फ्लेम पर एक विसल आने तक इसे हमें पकाना है। उसके बाद इसकी जब तक स्टीम नहीं ख़त्म होगी ना, हमें कुकर ऑन नहीं करना, मतलब खोलना नहीं है, ओपन नहीं करना। तो एक विसल की वेट करते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, एक विसल आने के बाद मैंने इसका प्रेशर इसके अंदर ही ख़त्म होने दिया और उसके बाद देख लीजिए आप रिज़ल्ट। देख रहे हैं ना आप, लुक कितना बढ़िया आया है। डालते हैं इसके ऊपर काफ़ी सारा हरा धनिया। आपको मैं एक बार मिक्स भी करके दिखाती हूँ। इसकी ग्रेवी इतनी ज़बरदस्त बनी है और खुशबू में मुझे लगता है कि आस-पास सभी जगह इसकी खुशबू जा रही है। फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी मेरी ये सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है आलू गोभी की। और इसे चावल के साथ इंजॉय कीजिए, परांठे के साथ कीजिए, नान के साथ कीजिए, चपाती के साथ कीजिए, जिसके साथ मर्जी कीजिए, पूरी के साथ कीजिए, मज़ा ही आने वाला है फ्रेंड्स। तो करते हैं इसे सर्व। मेरे मुंह में तो पानी आ रहा है ज़बरदस्त। तो अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए। फिर मिलती हूँ दोस्तों एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।